आप देख रहे हैं Digital Help By RV। सरकारी विभागों के विभिन्न तरह की सेवाओं का लाभ लेने के लिए आवास प्रमाण पत्र की मांग की जाती है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है कि निवास प्रमाण पत्र कैसे बनाते हैं। प्राइवेट और सरकारी संस्थानों, कॉलेज और स्कूल के विभिन्न तरह की सेवाओं तथा नामांकन के लिए निवास प्रमाण पत्र की मांग की जाती है। तो ध्यान से वीडियो के अंत तक बने रहिए। निवास प्रमाण पत्र बनाने के लिए सबसे पहले हमें service online bihar dot G O V dot in के वेबसाइट पर जाना होगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। साइट ओपन होने पर आपको कुछ इस तरह का डैशबोर्ड दिखाई देगा। उसके बाद आपको यहाँ लॉगिन बटन पर क्लिक करना है। लॉगिन के लिए आगे बढ़ें पे दोबारा क्लिक करें। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे, जन परिचय का वेबसाइट खुल जाएगा। अब यहाँ पर आपको मेरी पहचान में आपको यहाँ पे यूजर नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन करना होगा। आईडी या पासवर्ड डालने के बाद माई कंसेंट पे क्लिक करके साइन इन करें। साइन इन होने के बाद serviceplus का वेबसाइट खुल गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अप्लाई फॉर सर्विसेज है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद व्यू ऑल सर्विसेज पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं serviceplus की सारी सेवाओं की लिस्ट यहाँ खुल के आ गई है, मगर हमें बनाना है निवास प्रमाण पत्र, तो हम यहाँ सर्च बॉक्स में टाइप करेंगे रेसिडेंस। रेसिडेंस टाइप करने पे आपको देख सकते हैं यहाँ थ्री लेवल का सर्टिफिकेट यहाँ ओपन हो चुका है, R O level, S D O level, D M level. जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूँ कि सबसे पहले आपको आर ओ लेवल को बनाना होता है, फिर एस डी ओ लेवल और आखिरी में बनाना होता है D M level. R O level primary level है, इसलिए मैं सबसे पहले आर ओ लेवल पर क्लिक करके इसे बनाना शुरू करूँगा। निवास प्रमाण पत्र बनाने के लिए फॉर्म ट्वेल्व ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर हमें कुछ बेसिक डिटेल्स फिल करने होंगे जो मैं आपको बारी बारी से बताऊंगा। सबसे पहले आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना होगा और उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर अभिवादन है। अगर आप कोई अभिवादन नहीं चाहते तो यहाँ पर कोई अभिवादन पे टिक करें। उसके बाद अप्लीकेंट का नाम टाइप करना होगा जिसके लिए आप निवास प्रमाण पत्र बना रहे हैं, उनका नाम यहाँ इंग्लिश में टाइप करें, हिंदी का नाम अपने आप टाइप हो जाएगा। सेम उसी तरह फादर नेम, मदर नेम और हस्बैंड नेम टाइप करना है, सिर्फ शादीशुदा महिलाओं के लिए। लड़कियां और पुरुष जो है इस फील्ड को खाली छोड़ देंगे। उसके बाद आपको यहाँ अपना मोबाइल नंबर इन करना होगा जिस पे आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होगा इस सर्टिफिकेट के रिगार्डिंग। फिर आपको यहाँ ईमेल टाइप करना होगा जिस पे आपको ईमेल मिल सके। Then उसके बाद यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा आपका राज्य, यहाँ यहाँ पे आपको bihar राज्य ही सिलेक्ट करना है। उसके बाद ये आप देख सकते हैं यहाँ डिस्ट्रिक्ट लिखा है, आप अपना डिस्ट्रिक्ट चुने। यहाँ पर आपको सब डिवीजन टाइप करना है और यहाँ पर अपना ब्लॉक चुने। उसके बाद यहाँ पर लिखा है टाइप्स ऑफ लोकल बॉडी, आप किस एरिया में रहते हैं। यहाँ पर आप ग्राम पंचायत, जो लोग ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं यहाँ पर वो अपना ग्राम पंचायत सेलेक्ट करेंगे। अगर आप शहरी और नगर निकाय क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो आप नगर निगम, नगर पंचायत और नगर परिषद जो आपके लिए उपयुक्त हो वो इसको टिक करें। उसके बाद आप अपना वार्ड नंबर डालेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे ग्राम पंचायत, तो आप देख सकते हैं आपके एरिया का ग्राम पंचायत का लिस्ट ओपन होकर आ जाएगा। उनमें से जो आपका ग्राम पंचायत है उसे आप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर अपने विलेज का नाम टाइप करना है, फिर पोस्ट ऑफिस, अगेन पुलिस स्टेशन, फिर पिन कोड। उसके बाद आपको अपना करंट फोटोग्राफ यहाँ अपलोड करना है। आधार नंबर यहाँ टाइप करना कोई मैंडेटरी नहीं है, आप चाहें तो नहीं भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ दिखाना होगा कि आप जो है जिस एड्रेस पे आपको बनवाना है वो अस्थाई है कि अस्थाई। तो मैं वेरिफिकेशन के लिए यहाँ कैप्चा कोड यहाँ इन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड बटन पे क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं मैंने अपना एक एक करके सारा डिटेल्स यहाँ फिल कर दिया है। अब पेज के अंत में आके मैं प्रोसीड बटन पे यहाँ क्लिक करूंगा। क्लिक करने पे आपको एक पॉपअप मैसेज आएगा। इस मैसेज पे आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। ओके के क्लिक करते ही आप यहाँ देख सकते हैं जो भी आपने फॉर्म में फिल किया है उसका एक प्रीव्यू यहाँ ओपन होके आ गया। इसको आप बारीकी से बिल्कुल मिला लें। मिलाने के बाद पेज के अंत में आएँ और यहाँ अटैच एनेक्सर पे क्लिक करें। आपने जो भी डिटेल्स फॉर्म में फिल किया है उसके रिगार्डिंग आपको यहाँ डॉक्यूमेंट यहाँ अपलोड करना होगा। यहाँ पर कई तरह के डॉक्यूमेंट की यहाँ पे लिस्ट बनी हुई है, आपके पास जो डॉक्यूमेंट हो वो आप लगा सकते हैं। मेरे केस में मैं यहाँ आधार कार्ड यहाँ अपलोड कर रहा हूँ और आधार कार्ड सेलेक्ट करने के बाद यहाँ चूज फाइल पर क्लिक करके अब अपना आधार कार्ड यहाँ पे अपलोड करें। मैंने यहाँ अपना आधार कार्ड अपलोड कर दिया है। अब मैं सेव एनेक्सर पे क्लिक करूँगा। एनेक्सर पे क्लिक करने के बाद पेज आपका प्रीव्यू वाले पेज पे दोबारा रिटर्न होके आएगा। अब आपको फाइनली यहाँ पे अपना एप्लीकेशन सबमिट करना है। फॉर्म सबमिट होने के बाद आपको एक इस तरह का एक्नॉलेजमेंट प्राप्त होगा। दस दिनों के अंदर आपके मोबाइल और ईमेल पे एक नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होगा। उस नोटिफिकेशन में आपको एक लिंक मिलेगा। उस लिंक पे क्लिक करके आप अपना निवास प्रमाण पत्र डाउनलोड कर सकते हैं।